नमस्कार, मैं संजीव कुमार। सोलह SUCCESS MANTRA, sixteen SUCCESS MANTRAS। इसके लेखक संकलनकर्ता RADHARAMAN AGRAWAL जी हैं। संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। पहला, एक विद्यार्थी की भांति आप किसी को अपना एक आदर्श बनाएं जो आपका सही मार्गदर्शन करता रहे। अलेक्जेंडर ऑफ मैकेडोनिया ने कहा है, I am in debt to my father for living, but to my teacher for living well. दूसरा, सफलता एक एहसास है। यह एहसास आप तब करते हैं जब आपने सही काम सही ढंग से पूरा करके अपने समयबद्ध लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। यदि आप कार्य की संपन्नता से पूर्णतः संतुष्ट हैं तो यह आपकी सफलता है। रॉक्शफोकुल्ड ने कहा है, any success which leaves a bad aftertaste is failure. तीसरा, पुरुषार्थ इसी में है जब आप दूसरों को बताएं अपनी गलतियां और साथ में सुधार की प्रक्रिया, जिससे उन्हें सफलता का मार्गदर्शन मिले। अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा है, try not to become a man of success but rather try to become a man of value. चौथा, कार्य को चुनौती के रूप में लें। याद रखें, जितनी बड़ी चुनौती उतना बड़ा हौसला और उतनी ही बड़ी सफलता। ट्राविस वाइट ने लिखा है, dreams can often become challenging but challenges are what we live for.
कठिन परिश्रम के साथ संयम और धैर्य को अपने नित्य अभ्यास में लें। याद रखें, नोहा वेबस्टर को अपनी डिक्शनरी के संकलन में 36 वर्ष लगे थे। जो धैर्यवान है, वह सफलता की चोटी पर पहुँचने का अधिकारी है। एंडर्स सेगोविया ने कहा है, A man without patience is a lamp without oil. छठा, जोखिम और साहस, इन दोनों से हासिल होती है ऊँची उपलब्धियाँ। आने वाले कल को ध्यान में रखकर आज जो अवसर आपके पास है, उसका भरपूर फायदा अवश्य उठाएँ। रॉबर्ट ब्राउनिंग ने कहा है, It was roses roses all the way. क्रियाशील बने रहने के लिए यह जरूरी है कि आप कार्य के प्रति अपनी पूरी जिम्मेदारी समझें और यह तभी संभव है जब आप टाल मटोल की प्रवृत्ति से दूर रहते हैं। जिम्मेदारियों को स्वीकारने का एक सरल तरीका है कि आप इन्हें अपने कर्तव्य के रूप में लें। श्री कृष्ण ने अर्जुन को कर्तव्य परायण बताकर उनके खोए हुए स्वाभिमान को वापस दिलाया था। जॉन एफ केनेडी ने कहा है, The time to repair the roof is when the sun is shining. आठवां, आप जितना संघर्ष करेंगे उतना ही निखार आपके व्यक्तित्व में आएगा, जो आपको सफलता के शिखर पर ले जाएगा। संघर्ष के लिए बारह गुण आवश्यक हैं। पहला, दृढ़ इच्छा शक्ति।
दूसरा, लगन व साहस, उत्साह, श्रम शक्ति, आशा, धैर्य व सहनशीलता, आत्मविश्वास, चरित्र बल, समय की पाबंदी, शिष्टाचार एवं व्यवहार कुशलता, मन की एकाग्रता और बारहवां खोजी प्रवृत्ति। गिलबर्ट चेस्टरटन ने कहा है, बारिश के बगैर जीवन के आसमान पर इंद्रधनुष नहीं बनता है। अर्थात वे लोग ही महान बनते हैं जो जीवन में बार बार बाधाओं से घिर जाने पर भी अपने निर्धारित कार्य को बीच में नहीं छोड़ते, बल्कि उत्साह के साथ उसे उत्कृष्ट बनाने में संघर्षशील बने रहते हैं। भगवान राम के ब्रह्मास्त्र अर्थात राम बाण, जिसकी सहायता से उन्होंने विजयश्री का वर्ण किया था। पहला शौर्य और धैर्य, दूसरा सत्य और शील, बल और विवेक, परोपकार, क्षमा, दया और समता। डेल कार्नेगी ने कहा है, दुनिया में महत्वपूर्ण कार्य उन लोगों के लिए है जिन्होंने कठिनाइयों में भी अपने प्रयास जारी रखे। नवा, अध्यात्म को जीवन का अंग माने, जिससे आप सफलता के मार्ग में प्रकृति के नियमों का उल्लंघन करने से बचे रहें, क्योंकि वे सकारात्मक दृष्टि से उन्नति में सहायक होते हैं। उल्लेखनीय है कि प्रकृति अपने किसी भी कार्य को न तो समय से पहले करती है और न ही समय के बाद करती है। वह सदैव समयानुसार ही कार्य करती है। जैसे दिन रात, बीज से वृक्ष, बाल्यावस्था से वृद्धावस्था इत्यादि।
यह भी ध्यान देने योग्य है कि पृथ्वी का घूर्णन हो या परिभ्रमण, वह निरंतर लगातार हो रहा है। इसी प्रकार बीज से वृक्ष और वृक्ष से बीज अनवरत निर्मित हो रहा है। अतः आपको भी यह हम सबको अपने निर्धारित लक्ष्य की प्राप्ति हेतु सतत प्रयासरत रहना चाहिए। दसवां, भाग्य तभी साथ देता है जब आप अपने काम के प्रति पूर्णतः समर्पित रहते हैं और काम के प्रति पूर्णतः वही समर्पित हो सकता है जो परिणाम के बारे में लगातार नहीं सोचता रहता। वह पूर्ण मनोयोग से कार्य करने में ही आनंद प्राप्त करता है। इसी दृष्टि से भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, तेरा कर्म करने पर अधिकार है, उसके परिणाम पर नहीं। Every man is the architect of his own fortune. ग्यारहवां, आपका चरित्र ऐसा हो कि आप बिकाऊ न समझे जाएँ, अन्यथा लोग आप पर आपका विश्वास नहीं करेंगे। सैमुअल स्माइल्स का कहना है, the crown and glory of life is character. It is noblest possession of man. It exercises a greater power than wealth and secures all the honor without the jealousies of fame. स्पष्ट है, चरित्र संसार की सब शक्तियों पर छा जाने वाली महाशक्ति है। जी बोर्डमैन ने कहा है, sow an act and reap a habit. Sow a habit, you reap a character. Sow a character, you reap a destiny. And nothing beyond destiny.
बारहवां, आपका प्रत्येक क्षण एक अवसर है। इसे आप पहचानें, पकड़ें और उससे लाभ लें। जैसा कि कहा गया है, क्षणे विद्या कणे धनम। तेरहवां, समय का आदर करने से जीवन व्यवस्थित बनता है। अतः समय प्रबंधन को अत्यधिक महत्व दें। पिटमैन ने कहा है well arranged time is the surest mark of a well arranged mind. चौदहवां, सफलता या असफलता हमारे शब्दों में छिपी है। अतः वाणी का संयम सफलता के लिए जादू से कम नहीं है। गुरु नानक देव ने कहा है, शब्द के संवाद से शिव, ब्रह्मा और इंद्र की शक्ति प्राप्त हो सकती है। व्यक्ति का पिछला जीवन चाहे जैसा रहा हो, शब्द संवाद द्वारा वह सम्मान प्राप्त कर सकता है। अतः पहले तोलो फिर बोलो। पंद्रहवा, ओवर कॉन्फिडेंस सफलता के डर का दूसरा नाम है, जो असफलता का कारण बनता है। अतः इससे बचें। लास्ट बट not least, सफलता का मूल मंत्र है अपने कार्य को सर्वश्रेष्ठ तरीके से करना। यह तभी संभव है जब आप अपनी क्षमता का सौ प्रतिशत इस्तेमाल करते हैं। धन्यवाद। नमस्कार। मैं संजीव कुमार।